इसको बनाते कैसे हैं यह देखो फिर्स्ट इस टॉप लाइन से जहां पर मैंने आपको यह दॉट दी है ना इसको यहां से ऐसे नीचे वही डॉट के पास लाके ऐसे हम कर्व बनाएंगे और इसके उपर हम डाल देंगे स्लीपिंग लाइन क्या डालेंगे श्लीपिंग लाइन तो यह क्या बन जाएगा? जे, क्या बन जाएगा? जे, जे से इस जग, जे जग, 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 सुन्दर सुन्दर हैं, राइटिंग में मैं को आपने पिक्सेंट करनी है अपने आप लिखना है मममा की हेलप नहीं लेनी अपने आप मैंको सुन्दर सुन्दर काम करके दिखाना है और बोल बोल के लिखना है जे से जग, जे जग, जग, और लाइन से बाहर नहीं निकालना है तो अब हमने जो alphabets है a to d किया था फिर a to h किया था अब हम करेंगे a to j तक यह देखो कैसे करेंगे आपको पता है न फर्स्ट की पहले क्या लिखते हैं a a b c d e then f g h h i and then j तो अब हमने a b c कहा तक लिखनी है till letter j तक तो अच्छा अच्छा सुन्दर सुन्दर काम मैं को send करना है okay so next work is this is count and match what is this count and match अब हमने यहां पर क्या करना है we have to count the pictures and with match the pictures okay see अब हमने इसको पहले न यह क्या बना हुआ है balls बनी हुए है इसको हमने count करना है कैसे count करना है see hold the pencil very nicely इसको हमने ऐसे count करना देखो यह ऐसे one lines डाल के ठीक है ताकि यह दुबारा हम से हमें पता चल जाए कि हमने कौन सी ball को हमने count कर लिया okay तो one two three four and five how many balls are there five तो मैं ने five कहां पर लिख्या है ढूंडो कहां पर है five यह है न हम फिर इसको इसके साथ match कर देंगे okay next क्या बना है मैं हमने count करेंगे one two three where is number three find it this is number three ना we have to match it now count the apples one two three four where is number four अब हम इसको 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 इसके साथ match कर देंगे okay so अब हम किसको count करेंगे trees को क्या बना है मैं हमने trees one two where is number two this is number two ना अब हम इसको इसके साथ match कर देंगे okay and this is cat what is this cat कितनी cats बनाई है मैं हमने count करो one only one तो one कहां पे है one को इसके साथ हम cat को one के साथ match कर देंगे okay so अच्छे से count करके अच्छे से match करना है okay bye